हाईलो दोस्तों आप सब कफीज़ स्वागा थे मेरे नई ब्लोग वीडियो पर तो दोस्तों मैं जा रहा हूं अपना खेत देखने के लिए बहुत 10-15 दिन हो गया लगबग जो धान का बीज दिये थे न वह हुआ है कि निफ देखने के लिए जा रहा हूं अब बारिश तो बारिश तो अब धान का रॉपाई भी करना होगा तो चले देखके आते हैं कि जो दीज हुआ दिये थे वह बीड़ा कितना बड़ा हुआ है बड़ा हो गया है तो फिर तो रॉपाई करना होगा नहीं तो फिर अभी टाइम लगेगा चले वीडियो मेरे बने रही है फुल सफ़े दिग रहा है वो चिंडियाना बैठे से लिए वह दिया हुआ है और नीचे भी खेत में दिया हुआ है सब इलोग तो अभी दुगा नहीं हुगा है अभी ऐभी के अई टाब है और लोग मेरा है कि नहीं गाया से चुकता प्रम से में जो दुगता आरकक फैंऑ शु रे बाबा रबक दूंगा तो सब्लब ठोस्ट में गुषक चला जाता है पहले रोपने से दिखते हबाद रोपने से नियुकत है कि गारी मिलने मिलता नहीं है और पहले रोपने से दिखते कि लागा खेत में घुषा फ़र दे गारी रीडिक ऐस than रहेगा तो क्या देखिए मारो खेत मेरा खेत नहीं है थोड़ा थोड़ा क्या बोलते इसको गुजराती भी बोल देता हूंगा रहे क्या करें यार लेवर आत्मिया सब परकर का भासा थोड़े थोड़ी जानती हूं मैं तो चलिए वीडियो को थोड़ा सा कट करते हैं नाना मेरे गाउं के सामने का नाना का बेल है एक दो चरा रहा है वो देकार में बैठा हुआ है मेरा खेत के सामने यह मारेगा तो दुनी तो नहीं नो कि देख पेश्व बट लगना हुड़ू काना तब ठेका उतार हम चलो बाबा डरे लगता है जनुवार से मारी मेरा तो हरा हरा दीख रहे बाबा चलो चलो सामने जाके दिखाते हैं तो दोस्तो हावा बहुत जोस चल रही है इस लिए आवाज को थोड़ा निकाल रहा हूं कि आज देखिए मेरा धानवा तो उग गया है बाबा और यह जोगाड़ है बरसात में गाई बेल को बांधने गाए बड़ बड़ को पकार आए मेरा दादा अब दान तो उग गया लेकिन अब टाइम है कि देख सकते हैं सब पूरा नेवा बारिस देगा एक दो बारिस तो पानिवनी जमेंगा तो तुरंद बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा खाद लाके देना होगा गोबर उबर तो देख लिए मेरा खेट का पॉंधा हो गया है अब लगाने का देरी है लगाएंगे सो भी दिखाएंगे तो वीडियो में पुरा बोने रहे हैं इसके लिए आप सब का देन्वाद अभी के लिए बस इतना ही वाय है जाहिन